हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी? I hope सभी बहुत अच्छे होंगे। और जैसे कि आपको पता है कि आज से यूपीएससी के मेंस एग्ज़ाम्स स्टार्ट हो गए हैं और आज फर्स्ट पेपर था, एसे का पेपर था। और यूपीएससी का जो फर्स्ट अपीयरेंस है आफ्टर लुकिंग this paper, तो मैं तो यही कहूँगा कि again same trend that has been followed by the UPSC this year also, जो कि पिछली साल का पेपर था ऑलमोस्ट उसी ट्रेंड पे है। Most of the time it is tilted toward the philosophical. सारे ऐसे ही देखोगे तो सब फिलोसफिकल की तरफ टिल्टेड हैं। कुछ एक टॉपिक्स हैं जहाँ पर लग रहा है थोड़ा जीएस से भी उन्होंने क्वेश्चंस को रखा है। अदरवाइज़, अ, फर्दर से जो ऐसे था वो फर्दर टिल्टेड है फिलोसफिकल साइड में। तो जैसे पता है कि दो ऐसे लिखने के लिए आते हैं और एक ऐसे को हमें लिखना होता है कितने वर्ड्स में, 1000 टू 1200 वर्ड्स के बीच में लिखना होता है। और एक ऐसे की जो मार्किंग होती है 125, ठीक है, दो ऐसे होते हैं, ये आपको सभी को पता होना चाहिए। अब देखें दो सेक्शन होते हैं और सेक्शन वाइज यूपीएससी ऐसे रखती है और हर सेक्शन में चार क्वेश्चन होते हैं। चार में से जो टॉपिक्स होते हैं, चार क्वेश्चन जो होते हैं, उनमें से आपको एक टॉपिक पे और एक क्वेश्चन पे आपको ऐसे लिखना होता है। जैसे कि सेक्शन ए में अगर हम देखें तो फर्स्ट क्वेश्चन जो कहता है, फर्स्ट टॉपिक कहता है forest are the best case, forest are the best case study for economical excellence. Economic excellence को अगर अचीव करना है then forest are the best case. Hindi में पढ़ते हैं आर्थिक समृद्धि हासिल करने के मामले में वन सर्वोत्तम प्रतिमान होते हैं। अगर आपको किसी भी इकोनॉमी को, किसी भी नेशन को इकोनॉमिक एक्सीलेंस अगर अचीव करना है तो उसे फॉरेस्ट को अच्छे से कंजर्व करना होगा। अब यहाँ से हमें जब लिखना रहता है ना ऐसे, then, अ, सबसे पहले ब्रेन स्टॉर्मिंग करना चाहिए। Brainstorming means, uh, think that how you are going to write the essay, uh, prior to writing the essay. उससे पहले इतना सोच लो, समझ लो कि किन किन डायमेंशन में लिखना है, because 1000 words is not easy कि आपको एकदम से अब लिखेंगे और पॉइंट आ जाएँगे। तो आपको पहले ब्रेन स्टॉर्मिंग करना होगा। अगर आपके पास कोई अच्छी स्टोरीज हैं, एनेक्डोट हैं, उसको पुटअप करो, ठीक है, एनेक्डोट लगाओ। नहीं बनना है तो बनाओ एनेक्डोट को इंस्टेंटली। अगर कोई, अ, अगर ये नहीं है then you must quote some, मतलब किसी कोटेशन को कर सकते हो। अगर मैं लिखता तो मैं इसमें एक कोटेशन में अच्छा ऐड कर सकता था।
Like only after the last tree has been cut down and only after the last fish has been caught and only after the last river has been poisoned then only human will realise that money can't be eaten. तो यहाँ से अच्छी शुरुआत कर सकते थे कि जब एक लास्ट ट्री, जो लास्ट पेड़ होगा वो जब कट जाएगा, लास्ट फिश को जब भी अब आदमी पकड़ चुका होगा और जब लास्ट रिवर वो भी पॉइजन जहरीली हो चुकी होगी, तब इंसान को पता चलेगा कि पैसा जिसके लिए ये हम सब जो कर रहे हैं, फॉरेस्ट को काट रहे हैं, फिशेस का एक्सेसिव प्रोडक्शन कर रहे हैं, ये इससे तब पता चलेगा हर चीज़ पैसे के लिए तो कर रहे हैं, तो तब पता चलेगा जब सब कुछ ख़त्म हो जाएगा कि मनी कांट बी ईटन, कि पैसा नहीं खाया जा सकता। ठीक है, तो उससे स्टार्ट कर सकते थे। Then we should go toward ancient time, ancient time से कुछ अच्छा एग्जाम्पल्स लेके आ सकते थे कि कैसे करके एंशिएंट में फॉरेस्ट कंजर्वेशन हेल्प किया है इन the resources efficiency और इकोनॉमिक एक्सीलेंस अचीव करने में। तो उसमें हम एग्जाम्पल दे सकते थे, इंडिया के एग्जाम्पल एंड पर्टिकुलर वर्ल्ड में भी एग्जाम्पल देख सकते थे, लाइक कैसे करके एंशिएंट पीरियड में, लाइक the Rigvedic period में और अर्ली वैदिक पीरियड में और लेटर वैदिक पीरियड में how forest has been use by the forest dwellers for achieving their economic excellence. तो वहाँ से आप कोट कर सकते हैं। उसके बाद मेडिवल, मेडिवल टाइम में देख सकते थे, उसके बाद कंटेम्प्रेरी टाइम में फॉरेस्ट का इम्पोर्टेंस क्या है उसे देख सकते थे। फिर इकोनॉमिक डायमेंशन हमें बाई पेस्टल थिंग्स के अकॉर्डिंग चलना चाहिए कि पॉलिटिकली हमें कैसे बेनिफिट करते हैं, इकोनॉमिकली क्या बेनिफिट है फॉरेस्ट का, सोशली क्या बेनिफिट है, टेक्नोलॉजिकली हम कैसे करके टेक्नोलॉजी का यूज़ कर सकते हैं in the forest conservation, administration dimension खोल सकते थे। ऐसे करके मल्टीपल डायमेंशन में हमें ऐसे लिखने के लिए ईजी हो जाता है अगर आप डायमेंशन वाइज सोचते हैं, अदरवाइज ऐसे लिखना बहुत टफ हो जाता है। और जिस तरीके से कोटेशन के स्टार्ट किया उसी कोटेशन का जब लास्ट में जाके कंक्लूजन कर सकते थे तो ऐसे अपना आराम से one thousand one two hundred word का ऐसे लिख जाता। ठीक है, सेकंड ऐसे देखते हैं तो मैं अगर लिखता तो मैं तो फर्स्ट ऐसे इस पर ही लिखता, forest are the best case study for economic excellence, क्योंकि थोड़ा जीएस का टॉपिक हो जाता है तो ऑब्वियसली ईजी है। अब अगर सेकंड देखोगे तो इसमें क्या कह रहा है, poets are the unacknowledged legislature of the world. कवि जो हैं, कवि संसार के अनधिकृत रूप से मान्य विधायक होते हैं, मतलब वो लेजिस्लेचर है बट उन्हें अभी तक नॉलेज, उन्हें एक्नॉलेज नहीं किया गया है, अनअक्नॉलेज्ड हैं। तो इस पर भी आप लिख सकते हो। ये थोड़ा लाइक कहते नहीं एक वो फिलोसफिकल साइड टिल्ट होते हुए ऐसे है। Then third देखते हैं, थर्ड टॉपिक क्या है। थर्ड टॉपिक है कि history is a series of a victories, history is a series of victories won by the scientist man over the romantic man.
हिस्ट्री क्या है? History is nothing, it is a series of victories that is born by the scientific man over the romantic man. तो कैसे करके साइंटिफिक मैन ने रोमांटिक मैन के ऊपर victories, series of victories establish करी हैं। जैसे जैसे करके logic, rationality and scientific temperament ने कैसे करके जो ओल्ड थ्योरीज थी उनको कॉन्कर किया, उनको डिफीट किया। तो उससे रिलेटेड ये ऐसे है। Then ship in harbour is safe but that is not what ship is for. अगर शिप कोई हार्बर में है तो वो सेफ है, but that is not what the ship for. जहाज़ बंदरगाह के भीतर सुरक्षित होता है परंतु इसके लिए तो वो होता नहीं है। अब भाई कोई शिप है अगर वो हार्बर पर ही खड़ी रहे तो उसका फिर यूज़ क्या है? और हम कहते हैं कि अगर शिप हार्बर में है तो सेफ़ है, और अगर वो ओशन में होगा तो वो सेफ़ नहीं है, बट फिर शिप का काम ही क्या रहेगा अगर शिप ओशन में नहीं जा रहा है। तो इससे आप अपनी लाइफ से कोरिलेट कर सकते हो, ठीक है। You are safe in your home but what is your use. अगर आप घर में ही रह रहे हो और आप सेफ़ हो, बाहर नहीं जा रहे हो, तो इसका भी तो आपका कोई ये पर्पसफुल नहीं है, इसका भी तो कोई पर्पस नहीं है। आप घर बैठ के ये सब कुछ नहीं कर सकते ना। तो ऐसे ही इसमें है कि ship is safe at a harbour but that is not the, that is not the condition for, for which ship has been, ship has been made. तो शिप तो किसी और पर्पज़ से बना है ना, तो शिप को अपना काम करना ही पड़ेगा। तो ऐसे अब इसको भी मैं अगर लिखता तो मैं एंशिएंट डायमेंशन से, then, uh, we should, uh, I should go, I always think from a, a multiple dimension. मैं जब भी सोचता हूँ तो मैं सोचता हूँ कि एंशिएंट, uh, हिस्ट्री से, वर्ल्ड हिस्ट्री से एग्जाम्पल्स लेके आऊँ, मेडिवल हिस्ट्री से एग्जाम्पल्स लेके आऊँ, कंटेम्प्रेरी एग्जाम्पल्स देखूँ, फिर देखूँ कि, uh, इस चीज़ को हम कैसे political, social, economical, environmental, technological, administrative, legal dimension में कैसे यूज़ कर सकते हैं। ऐसे करके क्या होता है कि to get the point easy हो जाता है और आप आराम से one thousand to twelve hundred word लिख सकते हो। सो इन दिस डायरेक्शन में आपको ब्रेन स्टॉर्मिंग करनी चाहिए, उसके बाद आप ऐसे लिखना चालू करना चाहिए। तो इसमें एक लिखना था तो मेरे लिए तो ऐसे कौन हो गया था, मैं तो फर्स्ट ऐसे पर ही, मैं फर्स्ट टॉपिक पर ही ऐसे लिख देता। अब सेकंड टॉपिक देख लेते हैं, मतलब सेकंड टॉपिक जो आपको सिलेक्ट करना है कि किस पे आप ऐसे लिखेंगे उसको देख लेते हैं। अब ये, ये थोड़ा और फिलोसफिकल है, उसमें थोड़ा ये था कि थोड़ी बहुत डायमेंशन जीएस की मिल रही थी, यहाँ पे थोड़ा आपको पूरा फिलोसफिकल लगेगा। जैसे कि फिफ्थ ऐसे क्या कहता है, time to repair the roof is when sun is shining. Time to repair the roof is when sun is shining, मतलब छप्पर मरम्मत करने का समय तभी होता है जब धूप खिली हुई हो। भाई अब टाइम टू रिपेयर, अब भाई, अ, आपकी, अ, रूफ है जो कोलैप्स हो चुकी है और रेनफॉल हो रही है, तो ऐसे में आप तो साइन वो नहीं करोगे ना। अब ये क्या है, ये थोड़ा, अ, फिलोसफिकल है। अब आपको इसके, अ, एग्जाम्पल्स लेके आने हैं अपनी डेली लाइफ से, अपनी वेरियस डायमेंशन को लेते हुए कैसे करके एंशिएंट टाइम के एग्जाम्पल्स इसमें आप ले सकते हो, मेडिवल से कैसे एग्जाम्पल्स उठा सकते हो। वहाँ आपको देखना time to repair the roof is when sun is shining.
वो जैसे अब एंशिएंट मेडिवल टाइम में होता था कि जो किंग्स होते थे वो दे दे ट्राई कि कब किस कब किसी एनिमी पर अटैक करना है। तो यहाँ एक्चुअली बात ये हो रही है, कंटेक्स्ट ये है कि what should be the actual time to take decision. ठीक है, सही समय क्या होता है किसी भी बड़े काम को करने के लिए, किसी भी डिसीजन को लेने के लिए, ये उसके ऊपर टॉपिक है। ठीक है, you can't step twice in the same river, आप you can't step twice in the same river, आप उसी नदी में दोबारा नहीं उतर सकते। ठीक है, you can't step twice in the same river. और मुझे ये जहाँ तक लगता है, मुझे ऐसा लगता है कि आप यहाँ पे बहुत अच्छा लिख सकते थे, because you can't commit the same mistake once you have committed. हम हमेशा कहते हैं ना कि आपने अगर लाइफ में एक मिस्टेक कर दी है then never commit this mistake. ठीक है, तो ऐसे करके अब ऐसे करके आपको इसके एग्जाम्पल लिखने हैं। You can't step twice in the same river, अगर किसी ने किया है इसके पॉजिटिव नेगेटिव लिखना है अच्छे से, है ना, तो उस पर है। A smile is a chosen vehicle for all ambiguities, हर असमंजस के लिए मुस्कुराहट ही चुनिंदा साधन है। Smile is a chosen vehicle for all ambiguities, जितनी भी असमंजस हैं, जो जो भी एम्बिग्यूटीज़ से हम सफ़र कर रहे हैं, उसके लिए smile is a chosen vehicle. तो happiness, smile is a chosen vehicle for all ambiguities. अगर आपको सारी असमंजसताओं से बाहर निकल के आना है तो आपको क्या करना होगा? आपको डेफिनेटली आपको ये चीज़ इंश्योर करनी होगी कि आप अपने आप को स्माइल शो करें। You should feel smile, you should feel happiest. ठीक है, तो यहाँ हैप्पीनेस पे ऊपर थोड़ा uh, ऐसे है, इसमें कुछ थिंकर्स को आप कोट कर सकते हो, like Socrates and other Socrates को आप अच्छे से, क्योंकि उनका हैप्पीनेस पे बहुत व्यू है। Ultimate is aim of the life of the humans is to get happiness, तो that that will help to remove your all ambiguities. ठीक है, ऑल प्रॉब्लम्स। तो आप इस पर, तो मैं अगर इस पर, मैं इसी पे ऐसे लिखता अगर मुझे इस पर लिखना होता, just because you have a choice it doesn't mean that any of them has to be right. Just because you have a choice it doesn't mean that any of them has to be right. केवल इसलिए कि आपके पास विकल्प हैं, इसका यह अर्थ कदापि नहीं है कि उनमें से किसी को भी ठीक होना ही होगा। अगर आपके पास बहुत सारी चॉइसेस हैं, लेकिन इसका ये अर्थ नहीं है कि किसी न किसी को भी ठीक होना ही होगा। ठीक है, तो ये फिलोसफिकल है और आपको वेरियस डायमेंशन सोचनी है, सोचना है। एंशिएंट हिस्ट्री से एग्जाम्पल्स लेने हैं, मेडिवल से लेने हैं, मॉडर्न से लेने हैं, देन पेस्टल के अकॉर्डिंग थिंकिंग करनी है, मतलब political, economical, social, technological, administrative, legal thinking करनी है। तो उस डायमेंशन में आपको सोचना है कि just because you have a choices, like in the like take the example of the society. Society में you have a multiple choices that you may follow this religion, you may follow this caste, you may follow this caste. It doesn't mean that any of them has to be right.
भाई इसका मतलब ये नहीं कि सारी सही हैं, कुछ भी सही है, कुछ भी नहीं सही है, ठीक है, कुछ सही भी हो सकते हैं, कुछ नहीं भी सही भी हो सकते हैं, ठीक है। You are following the religion of Hinduism, it doesn't mean that you have a choice of to follow the religion of Hinduism, it doesn't mean it is right. If you are following the Christianity, it doesn't mean that you have a choice to, uh, uh, that, uh, you have a choice to follow the religion or to have to choice to follow any particular practice, it doesn't mean that it is right, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, ऐसे करके आपको एग्जाम्पल्स लिखने हैं। लेकिन ancient time Buddha follow the policy of Dhamma, still, uh, जबकि उसके पास चॉइसेस थी that he can follow the any religion at the time, but, uh, he has multiple choices, but still he use to follow what policy of Dhamma, because क्यों? क्योंकि लगता है ना कि वो चॉइसेस सही ही नहीं है, क्या पता वो सब चॉइस सही हैं, समझे? अ, तो ये, ये सब चीज़ें होती है अगर समझे तो। ऐसे ही करके अकबर ने, अ, invited the, uh, the peoples from the different religion, उसने इनवाइट किया था, उनके साथ डिस्कशन किया, डिबेट किया। Ultimately he has a multiple choices to follow any religion. Muslim को फॉलो कर सकता था, he was, he was Islamic, तो उसने अपना खुद का धर्म बनाया, ही establish his own religion, दीन इलाही। सो ऐसे करके एग्जाम्पल लेके आने हैं एंशिएंट से, मेडिवल से, मॉडर्न से, समझे? तो that is for the chance. Then इसमें ये एग्जाम्पल लिख सकते हो कि that, uh, uh, countries have a choices to follow any other, any other form of the government. Why the, why, why the most of the countries choose democracy? बहुत सारी चॉइसेस थी उनके पास, and even they have they have a choose the democracy, it doesn't mean the democracy is right. Democracy is the best form of the government till the time we doesn't have any alternative form of government, है ना। तो ऐसे करके आपको अंडरस्टैंडिंग करके अच्छा सा, आ, ऐसे लिखना रहता है। तो मैं इसमें, अ, सात, अ, इसमें दोनों में से किसी में एक लिख सक-, एक लिख सकता था। Smile is a chosen vehicle for all ambiguities, ये भी अच्छा है, इस पर अच्छे से लिख सकते हो। And second, uh, just because you have a choice it doesn't mean that any of them has to be right. So thank you. मैं यही कहूँगा कि, अ, UPSC continuously philosophical essay बनाती जा रही है, तो आपको यही फोकस करना चाहिए कि that, uh, we should, uh, we should, uh, we should have to prepare for the, uh, what UPSC going to give in, ठीक है। तो हमें ये सोचना चाहिए कि we have to continuously brainstorm over the topics, ठीक है। तो ब्रेन स्टॉर्मिंग करते रहिए, कोई टॉपिक मिला उस पर ब्रेन स्टॉर्मिंग करना चालू कर दिया, सोचना चालू कर दिया कैसे लिख सकता हूँ मैं इस पर, ठीक है। तो brainstorming is a key to get, uh, uh, to get good marks in essay answer writing और, और in essay paper. Thank you दोस्तों।